नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। CIPET और NTPC Bihar के बेरोजगारों को देगा रोजगार का अवसर। Bihar में विदेशी मेहमानों का दो माह में ही आंकड़ा पहुंचा लाखों के पार। राज्य के चौदह जिलों में बनेगी तीन सौ तेईस किलोमीटर सड़कें। अब पंद्रह अप्रैल तक होंगी JEE Main परीक्षा। जाने आईपीएल दो हज़ार तेईस के पॉइंट्स टेबल का ताजा हाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। CIPET और NTPC Bihar के बेरोजगारों को देगा रोजगार का अवसर। बहुत जल्दी Bihar के बेरोजगार युवाओं को रोजगार का अवसर मिलने वाला है। दरअसल CIPET के निदेशक व प्रमुख संजय कुमार चौधरी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार CIPET और NTPC के बीच एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया है, जिसके तहत राज्य के बीस बेरोजगार युवकों युवतियों को स्वरोजगार और प्लास्टिक क्षेत्र में तकनीकी कौशल विकास प्रशिक्षण शिविर संस्थान द्वारा प्रदान किया जाएगा। इसके साथ ही प्रशिक्षण दिए जाने के बाद इन युवक युवतियों को प्लास्टिक उद्योग में नियोजित भी कराया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि CIPET और NTPC के बीच यह समझौता ज्ञापन स्वरोजगार और कौशल विकास प्रशिक्षण हेतु दिया गया है। इस दौरान CIPET संस्थान के निदेशक व प्रमुख संजय कुमार चौधरी, सुकुमार दास, रविशंकर कुमार, सुधांशु शेखर व मोहित कुमार भी मौजूद थे। Bihar के सबसे बड़े जेल से कचरे में छुपकर फरार हुआ बंदी। बीते दिन यानी कि शनिवार को Bihar के सबसे बड़े बेऊर जेल से जेल में बंद एक कैदी तैनात सुरक्षा कर्मियों को चकमा देते हुए कचरे की गाड़ी में छुपकर भाग निकला और इस बात की भनक तक सुरक्षा कर्मियों को नहीं लगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भागने वाला कैदी बयालीस वर्षीय महेंद्र यादव है, जो मूल रूप से मसौरी का रहने वाला है और उसे शराब के मामले में तेरह मार्च को गिरफ्तार कर बेऊर जेल भेजा गया था। वहीं इस मामले को लेकर जेल प्रशासन की ओर से सुरक्षा कर्मियों के ऊपर बड़ी कार्रवाई करते हुए उन्हें निलंबित कर दिया गया है और साथ ही उनसे स्पष्टीकरण की भी मांग की गई है। हालांकि फरार कैदी महेंद्र यादव को एक बार फिर से बेऊर जेल मेन रोड के पास स्थित बीएसपी के क्वार्टर के समीप झाड़ी से गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि इस घटना के घटित होने के बाद जेल की सुरक्षा पर भी सवाल उठने लगे हैं। Bihar में विदेशी मेहमानों का दो माह में ही आंकड़ा पहुंचा लाखों के पार। Bihar में कोरोना के बाद विदेशी पर्यटकों की संख्या में इजाफा देखा गया है। बता दें कि दो सालों में पहली बार विदेशी पर्यटकों का आंकड़ा एक लाख के पार पहुंच चुका है। अगर पर्यटन विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों की माने तो उसके अनुसार Bihar में वर्ष दो हज़ार इक्कीस और बाईस में जितने पर्यटक आए थे उतने पर्यटक दो हज़ार तेईस में सिर्फ दो महीने में आ चुके हैं। यानी कि इस साल जनवरी फरवरी में Bihar में अब तक कुल एक लाख आठ हजार सात सौ इकतालीस विदेशी पर्यटक आ चुके हैं। वहीं अगर बात दो हज़ार इक्कीस और बाईस की करें तो दो हज़ार इक्कीस में एक हजार छियालीस पर्यटक तो वहीं दो हज़ार बाईस में छियासी हजार आठ सौ उनतीस पर्यटकों का Bihar में आगमन हुआ था। इसके अलावा अगर कोरोना से पहले यानी कि दो हज़ार बीस की बात करें तो उस दौरान पर्यटकों की संख्या तीन लाख आठ हजार थी। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि इस साल यानी कि दो हज़ार तेईस में यह आंकड़ा भी पार हो सकता है।
जातीय जनगणना के दूसरे चरण में अगर बंद मिला घर तो यह काम करेंगे कर्मी। Bihar में जातीय जनगणना के दूसरे चरण की शुरुआत 15 अप्रैल से होने वाली है। बता दें कि दूसरे चरण में उन परिवारों की भी गिनती की जाएगी जो पहले चरण के दौरान गिनती में छूट गए थे या फिर नए बसे हैं। लेकिन इन सब के बीच यह सबसे बड़ी बात है कि अगर किसी के घर पर ताला लगा दिखता है तो फिर कर्मी पड़ोसी से नंबर लेकर घर के मालिक को वीडियो कॉल कर सारी जानकारी इकट्ठा करेंगे और अगर इसके बावजूद भी मकान मालिक वीडियो कॉल नहीं उठाते हैं तो ऐसी स्थिति में जनगणना कर्मी उन्हें एक फॉर्म में भेजेंगे जिसे भरकर आधार कार्ड या फिर कोई प्रमाण पत्र गणना कर्मी को भेजना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह काम मतदान कर्मियों को करने के लिए Bihar सरकार और सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा कहा गया है। इस दिन से चलेगी Patna से Ranchi के लिए Vande Bharat express. Patna से Ranchi जाने वालों के लिए केंद्र सरकार की ओर से एक बड़ी खुशखबरी दी गई है। बता दें कि 25 अप्रैल से Patna से Ranchi जाने वाले यात्री Vande Bharat express से भी जा सकते हैं। इसके लिए तैयारियां की जा रही है। मालूम हो कि रेलवे के द्वारा इस ट्रेन को Ranchi से Patna के बीच नए रूट पर चलाने का प्रबंध किया जा रहा है। वहीं रेलवे के अनुसार दी गई जानकारी के अनुसार यह ट्रेन सप्ताह में छह दिन चलेगी और इसके खुलने का समय Patna से सुबह छह पैंतालीस बजे निर्धारित किया गया है, जो दोपहर एक पैंतालीस बजे Ranchi के हटिया पहुंचेगी। फिर यही ट्रेन दोपहर दो तीस बजे हटिया से चलकर रात नौ बजे तक Patna पहुंचेगी। हालांकि अब तक टिकट और बुकिंग के बारे में रेलवे की ओर से कोई जानकारी नहीं दी गई है। राज्य के 14 जिलों में बनेगी 323 किलोमीटर सड़कें। बहुत जल्दी प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तीसरे चरण के तहत राज्य के 14 जिलों में चार सौ एक दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए की लागत से 323 किलोमीटर नई ग्रामीण सड़कों का निर्माण कार्य शुरू किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए केंद्र सरकार द्वारा स्वीकृत एवं ग्रामीण सड़क योजना को योजनावार प्रशासनिक स्वीकृति दे दी जा चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सड़कें राज्य के जिन चौदह जिलों में बनेंगी उनमें पश्चिम चंपारण, कटिहार, अररिया, पूर्णिया, बांका, मधुबनी, बक्सर, बेगूसराय, कैमूर, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, दरभंगा और गोपालगंज शामिल है। वहीं ग्रामीण सड़कों के निर्माण पर खर्च होने वाली राशि को लेकर ग्रामीण कार्य विभाग की ओर से स्वीकृति दे दी गई है। Sasaram में हिंसा की घटना के बाद 4 अप्रैल तक बंद रहेंगे स्कूल और coaching. 30 मार्च को रामनवमी के जुलूस के दौरान Bihar के Sasaram में दो समुदायों के बीच हिंसक झड़प हो गई थी, जिस पर काबू करने के लिए प्रशासन को धारा 144 लागू करनी पड़ी थी और साथ ही इंटरनेट की सेवा भी बंद करनी पड़ी थी। वहीं अब एक और बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जिसके तहत हिंसा को देखते हुए जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा पत्र जारी कर यह आदेश दिया गया है कि 4 अप्रैल तक सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के अलावा coaching संस्थानों को बंद रखा जाए। 5 अप्रैल से पूर्व निर्धारित समय में स्कूल और coaching संस्थानों का संचालन होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 30 मार्च को Bihar के चार जिले में ऐसी हिंसक घटनाएं देखने को मिली थी, जिसमें रोहतास, नालंदा, भागलपुर और गया शामिल है।
अब 15 अप्रैल तक होगी जेईई मेन परीक्षा। बीते दिन शनिवार को जेईई मेन अप्रैल सत्र के परीक्षा शहर और परीक्षा की तिथियां नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा जारी कर दी गई है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार अब जेईई मेन की परीक्षा की शुरुआत 6 अप्रैल से होगी, जो कि 12 अप्रैल के बदले 15 अप्रैल तक चलने वाली है। वहीं छात्रों को दिए गए चारों ऑप्शन के अलावा भी परीक्षा शहर आवंटित कर दिए गए हैं। बता दें कि एडमिट कार्ड को एक दो दिनों में जारी कर दिया जाएगा। मालूम हो कि जेईई मेन अप्रैल के लिए कुल तीन लाख बीस हजार नए छात्रों के द्वारा आवेदन किया गया है और साथ ही लाखों छात्र वैसे भी हैं जिन्होंने जेईई मेन जनवरी की परीक्षा दी थी, लेकिन पुनः उन्होंने अप्रैल के लिए आवेदन भरा है। राज्य के इस सरकारी स्कूल के भविष्य को शिक्षकों ने अपने वेतन से चमकाया। आज हम सीतामढ़ी के सोनबरसा प्रखंड के एक ऐसे स्कूल की बात करने वाले हैं जहां निजी प्रीमियम स्कूल जैसी व्यवस्था देकर बाकी सरकारी स्कूलों के लिए एक मिसाल पेश की गई है। बता दें कि हम जिस स्कूल की बात कर रहे हैं उसका नाम प्राथमिक विद्यालय छोटी सिंहवाहिनी है। मालूम हो कि इस स्कूल में न केवल उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान की जा रही है, बल्कि बच्चों को बेहतर संस्कार भी दिए जा रहे हैं। यहाँ भी निजी स्कूलों की तरह वार्षिक परीक्षा फल समारोह का आयोजन किया जाता है, जिसमें बच्चों को प्रोग्रेस रिपोर्ट दिया जाता है और साथ ही उन्हें पुरस्कृत भी किया जाता है ताकि उनका शिक्षा के प्रति उत्साह बढ़ता रहे। लेकिन इसमें सबसे खास बात यह है कि इस कार्यक्रम को शिक्षकों के द्वारा अपने निजी कोष के तहत आयोजित किया जाता है। विद्यालय के द्वारा उठाए गए इस कदम से बच्चों के अभिभावकों में भी काफी खुशी देखने को मिलती है और उनका कहना है कि निजी स्कूलों की तरह ही इस स्कूल में भी बच्चों को अच्छी शिक्षा दी जाती है। दशरथ मांझी के समर्थकों का जत्था छप्पन दिन तक गया से पैदल चलकर पहुंचा नई दिल्ली। बीते दिन यानी कि शनिवार को देश भर में माउंटेन मैन के नाम से प्रसिद्ध गया के दशरथ मांझी को भारत रत्न दिलाने की मांग को लेकर उनके समर्थकों का जत्था छप्पन दिन तक गया की गांव गल्हौर स्थित दशरथ मांझी की समाधि स्थल से पैदल चलकर नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर पहुंची। बता दें कि इस दौरान समर्थकों ने Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के नेतृत्व में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को ज्ञापन सौंपा। मालूम हो कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सौंपे गए ज्ञापन में माउंटेन मैन दशरथ मांझी को भारत रत्न देने की मांग की गई है। वहीं इसके बाद जीतन राम मांझी ने मीडिया से बातचीत करते हुए राष्ट्रपति को मुलाकात के लिए समय देने के लिए धन्यवाद कहा और साथ ही कहा कि राष्ट्रपति ने उन्हें भरोसा भी दिया है कि अभी थोड़ा वक्त जरूर लगेगा, लेकिन बाबा दशरथ मांझी का प्रयास खाली नहीं जाएगा। विजय चौधरी ने बताया किस तरह Bihar कर रहा विकास। Bihar सरकार के वित्त मंत्री विजय चौधरी के द्वारा आंकड़ों के जरिए बताया गया है कि Bihar किस तरह विकास कर रहा है। उन्होंने कहा कि बजट प्रबंधन के मामले में Bihar स्ट्राइक रेट निन्यानवे प्रतिशत का है। वहीं Bihar के अंदर सबसे ज्यादा केंद्र प्रायोजित योजनाएं चल रही हैं, लेकिन केंद्र से हमें मदद नहीं दी जाती और इन योजनाओं के लिए राशि भी कम दी जाती है। ऐसे में अगर Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाता है तो हमें आर्थिक संकट से जूझना नहीं होगा। उन्होंने कहा कि केंद्र प्रायोजित योजनाओं को पूरा करने के लिए हमें छियालीस हजार एक सौ सैंतालीस करोड़ रुपए की जरूरत थी, लेकिन केंद्र की ओर से हमें केवल चौबीस हजार तीन सौ उन्नीस करोड़ रुपए ही दिए गए। उन्होंने कहा कि हमारा Bihar जीडीपी के मामले में भी अव्वल है।
Bihar में दंगों को लेकर गृह मंत्री Amit shah ने गवर्नर से की बात। पिछले कुछ दिनों से Bihar के अलग अलग जिलों में हो रहे दंगों को लेकर न्यूज 18 पोर्टल के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah ने संज्ञान लेते हुए Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर से मुलाकात कर बातचीत की। बता दें कि इस दौरान उन्होंने कानून व्यवस्था की स्थिति पर विस्तार से चर्चा की और केंद्र सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है कि राज्य के संवेदनशील इलाकों में अर्धसैनिक बलों की तैनाती की जाएगी ताकि राज्य पुलिस को फैले हिंसा के मद्देनजर राज्य में शांति स्थापित करने के लिए सहयोग मिल सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah दो दिवसीय Bihar दौरे पर है, जहां उन्होंने आज नवादा में जनसभा को भी संबोधित किया। शिक्षकों से जुड़ा ऐसा मामला आया प्रकाश में कि शिक्षा मंत्री भी रह गए दंग। शिक्षा के प्रति नियोजन के खेल में Bihar के खगड़िया जिले के डीयू की मुश्किलें बढ़ गई हैं। बता दें कि कई ऐसे मामले प्रकाश में आए हैं जिसमें यह पता चला है कि जिले में कई ऐसे शिक्षक हैं जो आज तक घर बैठे ही वेतन उठा रहे थे। वहीं अब इस पर Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दे दी गई है। उन्होंने कहा कि हमने तीन चार अधिकारियों को सस्पेंड व कुछ को बर्खास्त भी किया है, लेकिन इसके बावजूद भी स्थिति में किसी प्रकार की सुधार देखने को नहीं मिल रही है। उन्होंने कहा कि इस तरह की धांधली को रोकने के लिए विधानसभा का सत्र समाप्त होते ही Patna से उच्च स्तरीय टीम भेजकर खगड़िया में शिक्षा विभाग में व्याप्त कुव्यवस्था व डीईओ को मिल रही शिकायतों की जांच कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। जाने आईपीएल 2023 के पॉइंट्स टेबल का ताजा हाल। 31 मार्च से शुरू हुई आईपीएल 2023 के 16वें सीजन में अब तक कुल तीन मैच खेले जा चुके हैं। ऐसे में अगर आईपीएल 2023 पॉइंट्स टेबल की बात करें और टीमों का हाल जानने की कोशिश करें तो लखनऊ की टीम दिल्ली को हराकर दो अंकों और दो दशमलव पाँच शून्य शून्य नेट रन रेट के साथ टॉप पर विराजमान है। तो वहीं इससे पहले पंजाब और कोलकाता के बीच खेले गए मुकाबले में पंजाब की टीम में जीत हासिल कर पॉइंट्स टेबल में दो अंकों और शून्य दशमलव चार दो पाँच नेट रन रेट के साथ तीसरे स्थान पर मौजूद है। इसके अलावा अगर बात दूसरे स्थान की करें तो गुजरात टाइटंस की टीम ने चेन्नई सुपर किंग्स को पांच विकेट से हराकर पॉइंट्स टेबल पर दो अंकों और शून्य दशमलव पांच एक चार रन रेट के साथ दूसरे स्थान पर मौजूद है। इसके अलावा चेन्नई सुपर किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स को अपने मैच में हार का सामना करने के कारण पॉइंट्स टेबल में सबसे अंतिम पायदान मिला है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, मृत्युंजय कुमार, रवि कुमार राम, नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, अभिषेक राज, मोहम्मद सकीर हुसैन, विपिन लाल वर्मा, संजीत कुमार सुमन, उमेश ऋषिदेव, इंद्रदेव कुमार, राम प्रताप कुमार, शंकर मुखिया, विजेंद्र सिंह, मुटुर रंगीला। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई को लेकर किन किन प्रकार की सुविधाएं दी गई हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।